हेलो बच्चों, नमस्कार। आज हम पॉलीमर के क्वेश्चंस करने वाले हैं। ये आखिरी चैप्टर होगा आ, आ, जो हम अब तक पढ़ चुके हैं उनमें से। फिर नेक्स्ट हम वीडियोस बनाएंगे चैप्टर्स के। आ, देखो हम बात कर रहे हैं बहुलक क्या होते हैं, पॉलीमर्स क्या होते हैं। देखो मैंने पॉलीमर चैप्टर आपको बड़े अच्छे से पढ़ा रखा है, तो ये वीडियो थोड़ा सा फास्ट चलेगा, तो आप लोग रोक रोक के आराम से क्वेश्चंस लिख सकते हो, ठीक है। पॉलीमर्स क्या होते हैं तो आप जानते हो, बहुत छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स आपस में मिलते हैं, बड़े मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, वही क्या होते हैं, पॉलीमर्स होते हैं। इंग्लिश मीडियम वाले देख सकते हैं, ठीक है। जितने भी मोनोमर्स होते हैं वो आपस में जुड़ते हैं और एक बड़ी स्ट्रक्चर फॉर्म करते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। प्राकृतिक तथा कृत्रिम बहुलक का एक एक उदाहरण पूछा है, example of natural and synthetic polymer. देखो प्राकृतिक बहुलक का उदाहरण स्टार्च है और कृत्रिम का पॉलीथीन है, नायलॉन सिक्स सिक्स है, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। ये इनके फॉर्मूले दे रखे हैं, मैंने आपको अच्छे से सब पढ़ा रखा है, थोड़ा वीडियो बड़ा होगा। ये है समबहुलक और सहबहुलक क्या होते हैं, difference between homopolymer and copolymer क्या होते हैं। देखो समबहुलक जिसमें एक ही प्रकार के मोनोमर एकलक होते हैं वे होमोपॉलीमर कहलाते हैं, और जिसमें एक से अधिक प्रकार के होते हैं वे सहबहुलक कहलाते हैं। समझ में आ गई बात। देखो आंसर लिखे हुए हैं यहाँ पे, homopolymer a polymer found from only one kind of repeating unit और मोनोमर इज कॉल्ड होमोपॉलीमर, जैसे पीवीसी वगैरह हो गया, ठीक है। चलो कोपॉलीमर कर लेना आप लोग आराम से, जिसमें एक से ज़्यादा यूनिट काम में आती है उसे हम कोपॉलीमर कहते हैं। एग्जाम्पल दे रखा है। Question four, how many method of chain termination are there in the free radical mechanism. मुक्त मूलक अभिक्रिया में श्रृंखला समापन कितनी प्रकार से होती है। तो देखो इसमें मैंने चार प्रकार आपको पढ़ा रखे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में माना जाता है ये। तो ये चारों डिफरेंस यहाँ पे दे रखे हैं। देखो युग्मन, असमानुपातन, श्रृंखला स्थानांतरण, निरोधक द्वारा, ठीक है। चलो क्योंकि ये देखो बिल्कुल थियोटिकल है तो बिल्कुल थियोटिकल तरह हम पढ़ रहे हैं इसको। There are three method of chain termination of the free radical mechanism, chain initiation, chain propagation, chain termination. चलो आगे बात करते हैं यहाँ पे धनायन बहुलीकरण द्वारा किन एकलकों का बहुलीकरण होता है। अब monomers are polymerised by cationic, तो आपको बताया था इसमें जिसमें डबल बॉन्ड्स वगैरह होते हैं, ठीक है। तो देख लेना आप इस आंसर को। धनायनी बहुलीकरण द्वारा विनाइल एकलकों का, विनाइल ग्रुप क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ सभी को, ध्यान रखना। जब ये C S two double bond C H एक वैलेंसी फ्री हो, इस सब कुछ भी रुक जाता है, ये ग्रुप क्या कहलाता है, विनाइल ग्रुप कहलाता है। अब यहाँ सी एल जुड़ जाए, यहाँ सी एस थ्री जुड़ जाए, यहाँ सी एन जुड़ जाए, ठीक है। चलो तो vinyl derivatives monomer polymerise by cationic polymerisation. एक चीज़ देख लेना, आ, ये टॉपिक मैंने आपको नहीं पढ़ाया है तो इनके फॉर्मूले आप याद कर लेना। भाई अपने को पॉलीमर का वेट निकालना होता है, समझ में आ गई बात। तो यहाँ पूछा है नंबर एवरेज मॉलिक्यूलर मास, तो देखो ये जो लिखा हुआ ब्रैकेट में, ये लिखा हुआ है, ये, ये लिखा हुआ है यहाँ पे एम एन बार। भाई किसी भी पॉलीमर का अगर एवरेज मास निकालना होता है तो उसके दो तरीके होते हैं, एक होता है संख्या, एक होता है भार, एक होता है नंबर और एक होता है वेट, ठीक है। तो हम उनकी बात कर लेंगे। चलो, तो ये फॉर्मूले आप याद रख लेना। उस ये फॉर्मूला मैं वापस समझा देता हूँ। लिखा हुआ है यहाँ पे M N bar summation of N I M I, देख लो फॉर्मूला वापस समझाता हूँ मैं। यहाँ पर जो एन आई लिखा हुआ है उसका मतलब है नंबर, कितने नंबर में पॉलीमर है वहाँ पे, कितने नंबर में एकलक है वहाँ पे मोनोमर्स है, और यहाँ पर एम है उसका कितना वेट है, ठीक है। ये डिटेल में इसका क्वेश्चन आएगा तो आगे मैं और समझा दूंगा। चलो क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, रबर के वल्कनीकरण में प्रयुक्त पदार्थ का नाम क्या है? रबर के वल्कनाइजेशन में किसका यूज़ करते हैं? तो सल्फर का, सब जानते हो, सल्फर का यूज़ करते हैं। Write the name of the monomer of neoprene. Neoprene के एकलक का नाम पूछा है तो नियोप्रीन बता रखा है ना, two chloro one three butadiene होता है, ठीक है जी। चलो आगे बढ़ते हैं। नायलॉन सिक्स सिक्स का रासायनिक सूत्र लिखिए। तो देखो नायलॉन सिक्स सिक्स मिलके किससे बनता है, तो आपको मैंने ये तो पहले भी समझा रखा है, नायलॉन सिक्स किससे मिलता है याद हो तो ये हेक्सामेथिलीन डाइएमीन और एडिपिक एसिड, याद आया कि एडिपिक एसिड का फॉर्मूला क्या था? देखो क्या था, सी एस टू का होल फोर, क्या लगा था इधर C double bond O H, और इधर क्या लिखा था C double bond O H. हमने क्या किया था, यहाँ से एच और यहाँ से ओ एच और यहाँ से फिर से ओ एच और यहाँ से एच बाहर निकाल दिया था, ठीक है। फिर इसको इस तरीके से जोड़ा था। ये कौन सा बॉन्ड की फॉर्मेशन होती है यहाँ पे देखो, ये वाला एमाइड बॉन्ड, ठीक है। वीडियो में देख लेना, बहुत अच्छे समझा रखा है ये सब चीज़ें, ठीक है, बड़े डिटेल समझाया था मैंने, तो यहाँ पे मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगा इनको। संश्लेषित जैव बहुलकों के दो उदाहरण देना है भाई। सिंथेटिक पॉलीमर, तो पीएच, देखो सिंथेटिक की बात कर रहा है, जैव बहुलक की बात कर रहा है, तो पीएच भी नायलॉन टू सिक्स मैंने आपको पढ़ा रखा है। On the basis of source of how polymer classified, give one example of each. स्रोतों के आधार पर बहुलकों को कितने भागों में बांटा गया है, डिफरेंस बताना आपको कितना टाइप में बांटा गया है। तो देखो आ, ये थोड़ा बड़ा है तो देख लेना, पहला उत्पत्ति के आधार पर है, ठीक है। On the basis of source of polymer classified as, एक तो पहला नेचुरल है, फिर दूसरा कौन सा है सिंथेटिक है, फिर एक सेमी सिंथेटिक था, है ना, आराम से कर सकते हो। सेमी सिंथेटिक में रियॉन, सेलुलोज वगैरह कर सकते हो, है ना। नायलॉन कर लोगे ना आराम से। प्राकृतिक में कौन से रबड़ वगैरह आ जाते हैं।
सेमी सिंथेटिक में आते हैं रेयॉन, सेलुलोज, नाइट्रेट वगैरह आते हैं। ये भी मैंने पढ़ा रखा है आपको, सारा वर्गीकरण पढ़ा रखा है। क्वेश्चन नंबर टू, ताप सुखटे तथा ताप ताप दृढ़ बहुलकों में अंतर क्या है? थर्मोसेटिंग, थर्मोप्लास्टिक समझा रखा है। ताप सुखटे या थर्मोप्लास्टिक क्या होते हैं, जिनको अगर एक बार यूज़ कर लो तो उनको वापस यूज़ कर सकते हो, लेकिन थर्मोसेटिंग को अगर एक बार ताप दृढ़ को एक बार अगर यूज़ कर लिया दूसरी बार यूज़ नहीं कर सकते। तो देखो ये इनका मैं जूम कर देता हूँ अच्छे से, देखो देख लो आराम से। इस प्रकार के ताप ताप सुखटे का लिया हुआ एग्जाम्पल अच्छे समझा रखा है, देख लेना। इंग्लिश मीडियम वाले देख लेना। These are linear और स्लाइटली ब्रांच लॉन्ग चेन मॉलिक्यूल, ठीक है, जिनको कूल करके वापस हम यूज़ कर सकते हैं ना। ये थर्मोसेटिंग का जिसमें क्रॉस लिंक्ड हैवियर ब्रांच, जैसे जैसे याद है बेकेलाइट पढ़ा था हम लोगों ने। चलो थोड़ा वीडियो फास्ट चल रहा है, कोई बात नहीं, आप तो उसको रोक रोक के पढ़ सकते हो आराम से, ठीक है। हो गया। हाइड्रोक्विनोन मुक्त मूलक बहुलीकरण अभिक्रिया में कहाँ काम में आता है? तो ध्यान रखना इनहिबिटर्स के रूप में आता है, याद है। एक तो हाइड्रोक्विनोन पढ़ा था, एक और नाइट्रोबेंजीन वाला भी कंपाउंड पढ़ा था जो इनहिबिटर्स में काम में लेते हैं, ठीक है, देख लेना। तो बेंजोक्विनोन और नाइट्रोबेंजीन याद कर लेना दोनों। चलो आगे बढ़ते हैं। इस तरीके से काम में आता है। जो भी यहाँ पर कंपाउंड बना है, देखो जो भी रेडिकल बना है, इस रेडिकल को ये क्या कर देता है, इसके साथ जुड़ के उसको ख़त्म कर देता है, फिनिश कर देता है। डेक्रोन के एकलकों के नाम पूछा है तो देखो आराम से कर सकते हो। तो टेलिन अथवा पॉलीएथिलीन टर्थेलिक इसका नाम होता है, है ना। तो इसमें टर्थेलिक एसिड काम में लेते हैं, और क्या काम में लेते हैं, एथिलीन ग्लाइकोल। और इसका पॉलीमराइजेशन का मेथड क्या होता है, ये भी मैंने पढ़ा रखा है आपको। ये कंडेंसेशन या संघनन बहुलीकरण होते हैं, ठीक है, याद आ गया आप लोगों को। आराम से देखो आवाज़ आना चाहिए, अब नहीं, अब भूलना मत इसको। ये फॉर्मूला यहाँ से क्या, देखो यहाँ से गया आर ओ एच, ये देखो आर ओ एच गया, यहाँ से क्या जा रहा है एच, यहाँ से क्या जा रहा है ओ आर, क्या बच गया ये, ठीक है। चलो द मोनोमर ऑफ डेक्रोन की बात कर रहा है, तो एथिलीन ग्लाइकोल और टर्थेलिक एसिड। देखो ध्यान रखना यहाँ पे आप ओ एच, ओ एच का ओ आर भी लगा लेना, क्योंकि ये पॉलिएस्टर्स होते हैं सब।
हम्म, ये मैंने आपको नहीं बता रखा है, पॉलीडिस्पर्सिटी इंडेक्स नहीं बता रखा है, ध्यान रखना। आ, अभी आगे, आगे जब आप चलोगे ना तो उसको मैं आपको डिटेल में बता दूंगा, अभी आप इसको लिख के रख लो, है ना, सिर्फ लिख के रख लेना। और ये ध्यान रखना, यहाँ लिखा हुआ है ये, ये जो लिखा हुआ है ना, ये ऐसा लिखा हुआ है एम डब्ल्यू बार, और जो ये लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है एम एन बार। आगे समझा दूंगा इसको डिटेल में, ठीक है। आगे एक बड़ा क्वेश्चन आएगा इसका, तो वहाँ समझेंगे इसको अच्छे से। तो पीडीआई उतार के रख लो, आगे समझाता हूँ। इंग्लिश मीडियम वाले भी बेटा आप भी इसको उतार के रख लो। एक ये ऐसा टॉपिक था जो छूट गया था गलती से मेरे से, तो मुझे किसी बच्चे ने मैसेज किया था सर ये टॉपिक छूट गया है। कोई बात नहीं, मैं इसको डिटेल में बता दूंगा, इसका बड़ा सवाल आएगा आगे चल के। अभी आप सिर्फ नोट कर लेना, ठीक है। वैसे भी डेफिनेशन नहीं याद करनी होती, पर मैं समझाऊंगा, ठीक है। कर लोगे नोट इसको। रबड़ का वल्कनीकरण क्यों किया जाता है तो आप जानते हो, रबड़ के जो, आ, जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती है वो क्या होती है, बिल्कुल लो होती है, तो उसकी, आ, रिएक्टिविटी को, उसकी मतलब, आ, उसकी क्वालिटी को सुधारने के लिए हम क्या मिलाते हैं इसके अंदर, सल्फर मिलाते हैं, ठीक है। ये तो मैंने पढ़ा रखा अच्छे से, क्रॉस बंद बन जाता है, त्रिक बंद बन जाता है, ठीक है। चलो हो जाएगा। एक बार मैं, एक बार क्या, इस बार क्या करता हूँ मैं पूरे आंसर को एक साथ दिखाऊंगा इस बार, ठीक है। ये लो, ताकि तुम वीडियो को पोस्ट करो तो तुम्हें बार बार हिलना डुलना नहीं पड़े। चलो ये इंग्लिश मीडियम देख लो। आगे देखो रबड़ का वल्कनाइजेशन क्यों किया जाता है। ये देखो, ये चैप्टर मैंने बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है। देखो या फिर से आगे देखो एल डी पी और एच, देखो ये एल डी पी ई और एच डी पी ई, ये यहाँ ये एच डी पी लिखा हुआ है, एल डी पी और H D P, low density polythene और हाई डेंसिटी पॉलीथीन, कम घनत्व वाली पॉलीथीन और उच्च घनत्व वाली पॉलीथीन पढ़ा रखा है, ठीक है। कैसे बनते हैं तो आपको पता हो तो यहाँ पर हम एल डी पी में जिगलर नाटा कैटलिस्ट आपको एक बताया था मैंने, देखो याद करो, याद आ जाएगा आपको तुरंत ही। याद है जिगलर नाटा कैटलिस्ट क्या था, R three aluminium plus T I C L four, ये एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना। ये रहा जिगलर नाटा, ये रहा। और इसमें क्या थी, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हाई टेम्परेचर पर करवाया था। अरे पॉलीथीन की एथीन लिया था और इसे क्या बनाया था तुमने, पॉलीथीन बनाया था, C H two C H two और ये डैश करके ये ऐसा कराया था क्या, देखो याद करो। ये सब मैंने पढ़ा रखा है बड़े डिटेल से, तो मैं यहाँ पे चर्चा नहीं करूँगा इन सब की। चलो देख लो इंग्लिश मीडियम वाले।
ठीक है, तो देखो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में क्या किया हुआ, देखो यहाँ पे, ये देखो ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बता दिया मैंने वैसे ही सब, है ना। ये अच्छे से मैंने बिल्कुल पढ़ा रखा है, आप पढ़ लेना। Write the name of monomer and structure the following. इनके आपको मोनोमर और स्ट्रक्चर्स लिखनी, टेफ्लॉन की, टेलिन की, नायलॉन सिक्स की और बैकेलाइट की। ये तो शायद पहली क्लास में बताया रखा है, सॉरी। तो देखो यहाँ पे टेलिन, टेफ्लॉन, नायलॉन सिक्स और बैकेलाइट की बात कर रहा है, ये इनकी स्ट्रक्चर है, देख लेना। टेफ्लॉन का tetrafluoroethylene C F two double C F two होता है, टेलिन का समझ गया एथिलीन ग्लाइकॉल और टर्थेलिक एसिड होता है। नायलॉन सिक्स में हेक्सामेथिलीन डाइएमीन और एडिपिक एसिड होता है, और बैकेलाइट में फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड। यहाँ थोड़ा ध्यान रख लेना, यहाँ पे ऑर्थो पैरा हाइड्रोक्सी, याद है बताया था, ortho para hydroxy benzyl alcohol, याद रखना यहाँ बैकेलाइट में यहाँ पे और लिख देना ortho para hydroxy benzyl alcohol काम में लेते हैं, जो इन दोनों के मिलने से बनता है, याद है। ये क्या था, सी एस टू ओ लिया था, है ना, और याद करो इसकी रिंग पे यहाँ पे हमने ऐसा किया था, बैकेलाइट की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर क्या था सी एस टू ओ एच, एक बार ऑर्थो पे और दूसरी बार कहाँ था, पैरा पे, यहाँ लगाया था फिर दूसरी बार। चलो इंग्लिश मीडियम वाले देख लूँ आपके लिए, आप बिल्कुल ऊपर जो डायग्राम दिया बिल्कुल ऐसा ही कर लेना, ठीक है। यहाँ मैंने अलग अलग टाइप करवा दिया है, तो आप बिल्कुल डायग्राम के अकॉर्डिंग उतार लेना। ये पूरी स्ट्रक्चर हो गई, कर लोगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए वैसे आपको, है ना। ये सब मैंने पढ़ा रखा है, आराम से देख लेना, है ना। पर क्वेश्चंस वापस करना, ऐसा नहीं कि कॉपी में क्या हो नहीं करेंगे, क्वेश्चंस बिल्कुल करना है कॉपी में, एक एक क्वेश्चन को करना है आपको। चलो स्ट्रक्चर देख लेना, ये सब नाइलॉन सिक्स सिक्स देख लेना, सब करा रखा ही है। बैकेलाइट देख लो, याद आ गया, देखो ये रहा बैकेलाइट, देखो पढ़ाया था ये, देखो स्ट्रक्चर बनाई थी बोर्ड पे, याद करो, क्रॉस लिंक बताई थी मैंने, कर लोगे आराम से। कॉपी खोल सकते हो, कॉपी से भी आंसर कर सकते हो। What is P H B V, याद है पी एच बी वी कैसा होता है, जैव न्यूनीकृत होता है, बायोडिग्रेडेबल होता है, पॉली बीटा हाइड्रोक्सी ब्यूटाइरेट को बीटा हाइड्रोक्सी वैलरेट। बनता किससे ये, थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक और four hydroxy, sorry three hydroxy butanoic और थ्री हाइड्रोक्सी पेंटोनिक से बनता है। देखो इसके मोनोमर्स लिखे हुए हैं यहाँ पे, देखो ये रहे, अभी बताया था, ये रहे।
ठीक है, कर लोगे? हाँ, 29 पेज पहुंच गया है। चलो देखो ये बनता कैसे, देखो ये भी मैंने आपको सिखा रखा है, देखो कैसे बनता है। देखो ये, ये क्या है, थ्री हाइड्रोक्सी, और ये क्या है, थ्री हाइड्रोक्सी पेंटोनाइक। क्या बाहर निकाला था, एच टू ओ, यहाँ से एच, यहाँ से ओ एच। देखो ये बना दिया था। फिर याद है ये इसको आर वन बोला था और इसको आर टू बोला था, और मैंने कहा था यही बार बार क्या होती है, रिपीट होती है। ठीक है, कर लोगे आराम से। इंग्लिश मीडियम देख लो अपने आंसर। प्रोटीन के पीडीआई का मान एक क्यू होता है। देखो यहाँ पे फिर से आ गया ये वाला पीडीआई वाला क्वेश्चन, वापस करवाऊंगा मैं। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, बाहर लिख किया तो एम एन एम डब्ल्यू, और यहाँ पे ये लिखा हुआ है एम एन बार। उतार लो, इसके एक बड़ा क्वेश्चन आएगा। प्रोटीन का मान एक क्यू होता है क्योंकि इसमें इन दोनों, ये देखो पीडीआई का जो फॉर्मूला होता है ये होता है पॉलीडिस्पर्सिटी इंडेक्स, वो होता है एम एन डब्ल्यू बार और नीचे होता है एम एन बार, क्योंकि इन दोनों का वैल्यू क्या होता है, इक्वल होता है। अगर ये दो है तो ये भी दो होंगे, ये पाँच होता है तो कटपिटे कितना आता है, एक आता है। इसलिए प्रोटीन का याद रखना एक होता है, तो याद रखना तुम्हें, ठीक है। Classify polymer on the following basis, on the basis of monomer units, type of polymerization, molecular mass. ठीक है, बहुलकों का वर्गीकरण करना है आपको एकलक के आधार पर, बहुलीकरण के आधार पर, आणविक बलों के आधार पर। पूरा अच्छे से कॉपी में डिराइव कर रखा है। सबसे पहले एकलक के आधार पर बताया गया है, देख लेना। पहला कौन सा है पूरा दिखा देता हूँ मैं, एक बार देख लो। पहला है समबहुलक के आधार पर और दूसरा है सहबहुलक के आधार पर। ठीक है, समबहुलक समझ गए, जिसमें एक प्रकार की यूनिट काम में लेती है, सहबहुलक जिसमें एक से ज़्यादा प्रकार की यूनिट काम में होती है, तो इसको नोट कर लेना। ये देखो समबहुलक का हो गया, सहबहुलक और समबहुलक दोनों देखो। समबहुलक में एक ही प्रकार की यूनिट होती है और सहबहुलक में एक से ज़्यादा प्रकार की यूनिट होती है। ठीक है, चलो बहुलीकरण के आधार पर देख लो, पहले हिंदी मीडियम और फटाफट देख लो। बहुलीकरण के आधार पर कितने प्रकार के, दो प्रकार के, कौन कौन सा, योगज और संगठनात्मक। ठीक है, देखो योगज और संगठनात्मक। ठीक है, और योगज के आधार पर याद करो, पूरा डिटेल में किया हुआ है, योगज तथा योगात्मक बहुलीकरण देखो। तो ये पूरा आप मत उतारना, ठीक है, इसमें जो ये है ना बस सिंपल सिंपल लिख लेना आप, क्योंकि ये तो कॉपी में पूरा कर रखा है।
हम्म, उदाहरण हो गया। ये लिखा हुआ नॉन स्टिक बर्तन में टेफ्लॉन का प्रयोग होता है, याद रख लेना, ये पूछा गया सवाल है बोर्ड में कि नॉन स्टिक बर्तन में किसका यूज़ करते हो, उसके मोनोमर्स क्या हैं। तो टेफ्लॉन था, टेफ्लॉन का मोनोमर क्या है, C F two double bond C F two. संघनन का बड़ा रखा है, दो दो ज़्यादा लोग मिल जाए, है ना। देखो वही सवाल बार बार रिपीट हो गया, अब कोई बात नहीं। आणविक बलों के आधार पर देखो वर्गीकरण किया गया है, ठीक है। तो प्रत्यास्थ बहुलक, ठीक है, जिनको आराम से आप बिल्कुल, जो बिल्कुल लो इंट्रा मॉलिक्यूलर फोर्स से जुड़े हुए होते हैं उनकी बात कर रहा है ये। ये सब देखो मैंने अच्छे से बता रखा है, समझा रखा है, वो बिल्कुल इस प्रत्यास्थ वगैरह सब उतार लेना क्योंकि आपके पास इसकी ज़्यादा थ्योरी नहीं होगी, ठीक है। ये पूरा दिखा देता हूँ मैं। ब्यूना एसो ब्यूना एन रबर आता है इसके अंदर। चलो फिर रेसे, ठीक है। देखो ये है कुल मिला के पूरा। स्रोतों के आधार पर तीन प्रकार, एकलकों के आधार पर दो प्रकार, बहुलकन के आधार पर फिर दो प्रकार, संरचना के आधार पर दो प्रकार, तीन प्रकार, तापमान के आधार पर दो प्रकार और आणविक बलों के आधार पर दो प्रकार। एक बार इनका पूरे के क्वेश्चंस लिख लेना, फिर इसके क्वेश्चन जहाँ भी आए ना उसको स्किप कर देना, पर एक बार सारे लिख लेना अच्छे से इसमें से देख के। On the basis of monomer units English medium देख लो, पहला होमोपॉलीमर लिखा हुआ है और दूसरा कोपोलीमर लिखा हुआ है, ठीक है, कर लेना आराम से। होमोपॉलीमर समझ गए ना, जिसमें एक ही प्रकार की यूनिट होती है, और कोपोलीमर जिसमें एक से ज़्यादा प्रकार की यूनिट होती है। ये एग्जाम्पल दिया, टाइप ऑफ पॉलीमर कर लोगे, एडिशन और कंडेंसेशन। एडिशन पॉलीमर जिसमें डबल बॉन्ड वगैरह होते हैं, कंडेंसेशन पॉलीमर के एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, ठीक है, कर लेना। Type of polymer on the basis of force की बात कर रहा है तो elastomer, fibres, thermoplastic, thermosetting. Thermoplastic और थर्मोसेटिंग जो ये लिखा हुआ है ना, ये वाला, ये टेम्परेचर डिपेंडेंट, टेम्परेचर डिपेंडेंट, ठीक है। चलो तो आपके अच्छा लिखा हुआ है, हिंदी मीडियम वालों सुन लो, आप भी बिल्कुल शॉर्ट में कर लेना उनको। क्वेश्चन टू योगात्मक बहुलकीकरण क्या है, एक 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 उदाहरण द्वारा मुक्त मूलक योगात्मक बहुलकीकरण क्रियाविधि को समझाइए। बोर्ड में अच्छे से समझा रखा है, बोर्ड पे बहुत अच्छे से समझाया था कैसे होता है, यहाँ मैं आप बिल्कुल एक्सप्लेन नहीं करूँगा इसको। बहुलकीकरण विधियाँ में योगात्मक और संघनन होता है। योगात्मक बहुलकीकरण देखो डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड में होता है ये, तो समझ गए। तो आराम से कॉपी से कर लेना, कॉपी में प्रोसेस लिखे हुए कॉपी से कर लेना, ठीक है।
ये आप बिल्कुल कॉपी से करना, ठीक है। मुक्त मूलक और आयनिक आ गए, इन सब में तीन तीन प्रोसेस बताए थे, रिएक्शन वाइज बता रखे सब, बिल्कुल कॉपी से करना है इस क्वेश्चन को, पूरा क्वेश्चन कॉपी से करना, क्वेश्चन करना जरूर लेकिन, है ना। बहुत अच्छे समझा, देखो step two, step third, reaction लिख लिख के समझाना है आपको, ठीक है। ध्यान रखना इस क्वेश्चन को रिएक्शन लिख के समझाना है, कॉपी में अच्छे से रिएक्शन करवाई थी, कर लेना आराम से। देखो इसने रिएक्शन बाद में समझाई, देखो आप रिएक्शन बाद में समझा दी इसने, देखो ये रहा, है ना। पहले रिएक्शन स्टार्ट होती है, तो आपको मेनली यही करना होता है एग्जाम में, फिर रिएक्शन आगे प्रोसेस करती है, देखो ये सब वो पढ़ा रखा है ना अच्छे से मैंने। फिर लास्ट में रिएक्शन क्या होती है, फिनिश हो जाती है। कपलिंग कर लोगे, और रिएक्शन टर्मिनेट करने के चार प्रोसेस बताए थे, याद है, कपलिंग, डिस्प्रपोर्शनेशन, ये वीडियो देख के समझ सकते हो आराम से। चैन ट्रांसफर कर लेना आराम से बेटा। मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा बिल्कुल, मैं पहले ही बोल दूँ कि मैंने बोर्ड पे बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था, मैंने इसको कम से कम पाँच से छः दिन पढ़ाया है। इस टॉपिक को पूरे का वीडियो बनाओ एक घंटे का, उसी को देख लेना वापस से, नहीं समझ में आया तो, ठीक है। याद है नाइट्रोबेंजीन और एक और आया था हाइड्रोक्विनोन, इंग्लिश वीडियो देख लो, है ना। Chain initiation step, chain propagation step, chain termination step, ठीक है, कर लेना। प्राकृतिक रबर कैसे प्राप्त होते हैं, इसका संगठन तथा संरचना लिखो। हाँ जी, तो कर लेना। हैविरा ब्रेसिलियस, ब्रेसिलियंसिस लिखा हुआ ध्यान रखना, ये ये है ना, ये ब्रेसिलियंसिस है, ये ऐसा ब्रेसिलियंसिस, ब्रेसिलियंसिस। ये अच्छे से करना क्वेश्चन, इसका आंसर देखो, अब आंसर इसी में से अच्छे से लिखना है आपको, है ना। प्राकृतिक रबर प्राप्त करने की विधि देखो, याद है सब पढ़ाया था बढ़िया तरीके से, डायग्राम बोर्ड पे डायग्राम समझाया था मैंने, ये क्रैप रबर की बात बताई थी, याद है। चलो अब इसकी प्रत्यास्थता वगैरह की बात कर रहे हैं। देखो बिल्कुल बोर्ड में जैसे आते हैं ना क्वेश्चन, वैसे आंसर लिखे हुए इनके, आपको भी वैसे ही लिखने हैं। संगठन और संरचना लिख दोगे इनकी, याद है इसके अंदर वो आइसोप्रीन काम में लिया था, ये देखो, ठीक है, आइसोप्रीन काम में लिया था।
चलो हो गया। इसके दो रूप थे, समपक्ष और विपक्ष, तो कर लेना आराम से। समपक्ष से क्या बनता है? रबर, नेचुरल रबर, और विपक्ष से गट्टा पर्चा। मैंने बोर्ड पे ये भी करा रखा अच्छे से, ये देखो ये रहा, समपक्ष और विपक्ष दोनों ही कर लोगे। देखो समपक्ष का मतलब, देखो ये दोनों सी एस टू ग्रुप एक तरफ है तो समपक्ष, देखो ये सी एस टू ग्रुप एक तरफ समपक्ष। विपक्ष क्या हो जाएगा, जब ये सी एस टू ये सी एस टू क्या होगा, देखो डिफरेंस चले गए, देखो ध्यान रखना। फिर ये C S to C S two फिर से कहाँ चले गए, देखो अपोजिट चले गए, ठीक है। चलो सब बता रखा ही है, अब मैं इसको वापस, सॉरी मैं वापस एक्सप्लेन नहीं करूँगा इन सबको, मैं इंग्लिश मीडियम वाला आंसर उतार लेना। चलो स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन देख लेना इनकी, हो जाएगा। चलो व्हाट इज द, ये आ गया वो क्वेश्चन। देखो ये जो क्वेश्चन मैंने नहीं पढ़ाया मैं आप समझा देता हूँ। बहुलकों का अणुभार, औसत अणुभार क्या होता है। यहाँ पर लिखा है molecular mass of polymer is taken average molecular mass, ये लिखा हुआ है यहाँ पे एवरेज मॉलिक्यूलर मास एक्सप्लेन करने के लिए बोल रहे हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है अणुभार, औसत अणुभार, ये अणुभार है, ठीक है। बहुलकों का आणविक द्रव्यमान मॉलिक्यूलर मास निकालने के लिए बोल रहे हैं, ये मैंने आपको नहीं पढ़ा है, इसमें समझा देता हूँ मैं। देखो किसी बहुलक के गुण उनके आणविक द्रव्यमान, आकार और संरचना से घनिष्ठ रूप से संबंधित होते हैं। बहुलकों में अणु में उपस्थित एकलक अणुओं की संख्या बहुलीकरण की कोटि कहलाती है तथा अणुओं की संख्या ही बहुलक अणुओं का आकार निर्धारित करती है। एकलक का आणविक द्रव्यमान निश्चित होता है, चाहे चाहे उसका निर्माण किसी भी विधि द्वारा किया जाए। अर्थात एथिलीन अणु का आणविक द्रव्यमान दो सौ चौरासी है, लेकिन बहुलक के रूप में इसे निम्नलिखित से प्रदर्शित किया जाता है। देखो कहने का मतलब क्या है, आपसे वेट पूछ रहा है कि पॉलीथीन का वेट कितना होता है टोटल, उसके निकालने का तरीका होता है एम एन डब्ल्यू। एक एम एन डब्ल्यू से निकाल सकते हो, एक एम एन बार से निकाल सकते हो। दो तरीके से वेट कैलकुलेट किया जा सकता है, ठीक है। तो देखो इन, तो इसे औसत द्रव्यमान अणुभार के रूप में दो तरह से व्यक्त करते हैं। देखो ये तो पूरी थ्योरी थी, थ्योरी छोड़ दो। ये देखो यहाँ से संख्या औसत अणुभार पहला, जिसे एम एन बार से प्रदर्शित करते हैं, ये क्या है भार औसत अणुभार, जिसे M N W, M N W से प्रदर्शित करते हैं। कैसे निकालते हैं वही सीखेंगे अब। सबसे पहले संख्या औसत अणुभार, ठीक है। क्या बोला है, किसी बहुलक नमूने में उपस्थित सभी अणुओं की कुल संहति, टोटल जो वेट होता है उसको अणु संख्या में विभाजित करने पर प्राप्त परिणाम को संख्या औसत अणुभार एम एन डब्ल्यू कहते हैं, M N bar, M N bar कहते हैं, ठीक है। इसमें होता ही है, अब मान लो फॉर्मूला कैसे बनाएंगे, सिंपल से देखो इसका फॉर्मूला बनाते हैं हम। ये मान लेते हैं कि आ, मान लो कितने नंबर ले रखे हैं, तो एन नंबर को एन आई बोल देंगे। इस एक एन पॉलीमर जो भी तुमने, मान लो तुमने एथीन लिया, ठीक है, एक एथीन ले लेते, एक एथीन का भार कितना होगा, वेट कितना होगा, कितने नंबर में एन है, उसका वेट कितना होता है, डब्ल्यू आई होता है। अगर दो मॉलिक्यूल लिए हैं तो एन वन और एन टू बोल देंगे।
तो वेट भी कितने हो जाएंगे, दो, डब्लू वन और डब्लू टू। तो इस तरीके से हम फॉर्मूला बनाएंगे। देखो समझ लो ध्यान, देखो मान लो तुमने यहाँ पर दो तरह के वेट ले रखे, एक दो तरह के मॉलिक्यूल ले रखे, एन वन और एन टू, तो उनका वेट कितना हो जाएगा, एम वन और एम टू। तो हम एम एन बार का फॉर्मूला क्या बनाएंगे, तो बनाते हैं इनको आप जोड़ दो, तो एन वन एम वन जुड़ेंगे plus N two M two जुड़ेंगे। समझ में आ गई बात। अब मान लो तुमने बहुत सारा नंबर ले रखे हैं, तो इसको हमने क्या बोल दिया, N I am आई। आई क्या है यहाँ पे, टोटल नंबर जितने भी तुमने पॉलीमर ले रखे हैं। एम आई क्या है, आई क्या है यहाँ पे, टोटल मास जितने तुमने ले रखे हैं। अब देखो क्या करोगे, इन सबको जोड़ दो। जोड़ने के लिए क्या लगा दोगे, एम एन बार। और समेशन क्यों लगाया, समेशन जान गए, इसका मतलब अगर दो मॉलिक्यूल दिए हुए हैं तो N one M one plus N two M two कर दो। तीन दे रखे होते तो क्या करते हैं आप लोग, एन वन, सॉरी ये चला गया है, एक सॉरी, हाँ तुमसे सॉरी मांगना पड़ रहा है। देखो तो हम कहाँ थे, हम यहाँ थे। अगर मान लो आपको आ, जैसे एग्जांपल देते, मान लो ये दिया हुआ C S two double bond C S two, मान लो दो मोल दे रखे, तो मोल कितने यहाँ पे दो, तो एन वन एक का वेट कितना होगा एम वन, दूसरे का एन टू कितना हो जाएगा वेट एम टू, अपॉन कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो एन कितने ले रखे हैं दो, तो N one plus N two. मान लो तीन ले रखे हो तो क्या करते हैं, फिर वो एन वन, फिर N three M three upon N one plus N two plus N three. तो आपको एम एन का फॉर्मूला याद रखना है, ये वाला, ये एग्जाम में पूछा गया बोर्ड में कई बार। समझ में आ गया। एन आई क्या है यहाँ पे, नंबर ऑफ एकलक या मोनोमर, एम आई क्या है यहाँ पे, वेट है। सब कर लोगे। संख्या औसत नंबर किसका निकाला जाता है, तो परासरण दाब वाले, ठीक है, एटॉमिक प्रेशर वालों को निकाला जाता है। इसी तरह भार औसत अनुभार देखो क्या हो रहा है, ये भार औसत अनुभार देखो, देखो इसे एम डब्ल्यू बार से दिखाते हैं। समझ में आ गई बात। अब इसको कैसे निकालेंगे, देखो ये भी बहुत सिंपल है, बस थोड़ा सा क्या ध्यान रखना मैं बता दूंगा। ये जो लिखा हुआ है ये, ये लिखा हुआ है एम डब्ल्यू बार, ठीक है। तो देखो यहाँ पर भी मान लो दो मॉलिक्यूल है तो उसको N one N two number दे देंगे, उनके वेट को एम वन एम टू दे देंगे, ठीक है। तो देखो एन अणुओं की टोटल वेट कितना है यहाँ पे, N one M one, N two का कितना है N two M two, N I का कितना हो जाएगा एन वन एम आई। लेकिन यहाँ थोड़ा ध्यान रख लेना, यहाँ पर क्या करते हैं ना, देखो जब तुमने एम एन निकाला था तो तुमने क्या फॉर्मूला बनाया था, एन वन एम वन, ठीक है। लेकिन यहाँ जब तुम एम डब्ल्यू करोगे ना तो तुम्हें ध्यान रखना एन वन तो एन वन रहेगा, लेकिन एम वन लिखो तो उसका स्क्वायर कर देना है, ये थोड़ा ध्यान रखना है बस, ठीक है। देखो यहाँ पर एन वन एक है, एम वन एम वन कितने हैं दो, एन टू कितने एक और एम टू कितने हैं दो। एन आई आ गया तो एम आई कितने हो जाएंगे, दो हो जाएंगे। समझ में आ गई बात। तो ये ध्यान रखना है इसके अंदर, पूरा नोट कर लेना, ये मैंने पढ़ाया नहीं है आपको। चलो देखो फॉर्मूला बन गया। अब एक बात बताओ, तुमने जब ये पढ़ा था एम एन, ध्यान से देखना, क्या फॉर्मूला बनाया था? N I M I upon N I summation. इस फॉर्मूले में चेंज किया बताओ मुझे। एन आई तो सेम है, एम आई क्या हो गया स्क्वायर, और नीचे एन आई के साथ में क्या है एम आई है। समझ में आ गई बात? तो इस चीज़ का ध्यान रख लेना। मान लो आ, दो मोनोमर दे दिए तो एन वन हो गया और एन टू हो गया, इसके साथ क्या आ जाएगा? तो देखो एन वन एम वन का square plus N two M two का स्क्वायर अपॉन नीचे क्या आ जाएगा बोलो N one M one plus N two M two. समझ में आ गई बात? लेकिन इसी का अगर एम एन लिखना होता तो एक एक करके लिखते, कर लोगे। लाइट स्कैटरिंग वगैरह से सेडिमेंटेशन से और फास्ट सेंट्रीफ्यूगेशन आदि विधियों से प्राप्त किए जाते हैं। कर लोगे आराम से। फॉर्मूले उतार के करना है इसको, पूरा उतार लेना। इंग्लिश मीडियम वाले पहले थ्योरी उतार लो, फिर मैं समझाता हूँ। थ्योरी समझा दूंगा, आप समझ जाओगे। देखो पॉलीमर का वेट निकालने के दो तरीके, नंबर एवरेज और दूसरा कौन सा है मास एवरेज। नंबर एवरेज में ध्यान रखना, इस फॉर्मूले को यूज़ करेंगे हम लोग। N one into N three या एन आई कर सकते हो आप, है ना। यहाँ पर क्या कर सकते हो आप, एन एन आई नंबर या एम आई नंबर, और यहाँ पर एन आई नंबर, ठीक है, कर लोगे। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये तो मैं ऊपर समझा दिया अच्छे से, आप समझ लेना। वेट वाला निकाल लोगे आराम से। अब वेट वाले में क्या करोगे, देखो फॉर्मूला क्या एम बार बन जाएगा, बस यहाँ पर क्या हो जाएगा एन आई एन आई रहेगा, बस एम आई क्या हो जाएगा स्क्वायर, नीचे क्या हो जाएगा एन आई एम आई, बस कर लेना इसको। तो ये रहा फॉर्मूला, देख लो बस, ये रहा, देखो ये फॉर्मूला में चेंज। एम एन बार का फॉर्मूला क्या था, summation of N I small कर लेना, M I upon summation of N I. यहाँ देखो क्या है, सारे स्मॉल में लिख देना, ठीक है। क्वेश्चन फाइव देखो, निम्न बहुलक को बनाने की विधि तथा उपयोग लिखो। बेकेलाइट, पीवीसी, पॉलिएस्टर नाइलॉन सिक्स कैसे बनाएंगे, ये बाकायदा क्वेश्चन करना है, पूछा गया सवाल है, बड़ा सवाल है। तो बेकेलाइट कैसे बनता है, फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड द्वारा ऑर्थोपैरा हाइड्रोक्सी बेंजील अल्कोहल की फॉर्मेशन बताई थी, ठीक है। इसको अच्छे से मैंने समझा रखा है, तो आप इसको देख लेना। बहुलीकरण की विधि समझ गए, कंडेंसेशन होता है, तनु अम्ल की या डाइल्यूट नेचर कराओ, देखो ये ऑर्थोपैरा हाइड्रोक्सी देखो, है ना, याद है मैंने आपको ऐसे डिफरेंस याद करो, ऐसा बताया था एक वन रेशो वन से कम होता है तो नोवोलॉक बनता है, है ना, एक रेशो एक से ज़्यादा होता है, बताया था। फिर क्रॉस वन से बनते हैं तो बेकेलाइट बनता है, इससे कुछ करके समझाया था। चलो आगे देखो, कर लेना ये रहा फॉर्म, देखो इस तरीके से बताया था मैंने आपको, नोवोलॉक बताया था, सब समझा रखा मैंने ये, हाँ वापस नहीं समझाऊंगा मैं, पहले ही बोल रहा हूँ मैं आपको, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया, बड़ा वीडियो बनाया था, रिसॉल्व बनाया था, एक से एक से ज़्यादा होता था, ठीक है, कर लेना, ठीक है। और देखो ये बैकेलाइट बन गया, समझ गए। चलो बैकेलाइट का देखो ये बना हुआ है, बनाना सिखा दिया आपको मैंने। चलो पीवीसी देखो, बहुलीकरण विधि समझ गए आप लोग, एडिशन होती है, पॉलीवाइनिल क्लोराइड इस तरीके से बनता है। ये सब कुछ पढ़ा रखा है, इनके यूजेस भी लिखना, ये सब इंपॉर्टेंट है, तो इनके यूजेस आपको लिखना कंपलसरी है भाई, ठीक है। चलो याद है ये बताया था मैंने, इसका पॉइंट नंबर दो देखो बहुत इंपॉर्टेंट था, याद है, क्लोरीनीकृत क्लोरोबेंजीन, ठीक है, ये क्लोरोबेंजीन का फॉर्मूला गलत लिखा है यहाँ पे, C six H five C L लिखा हुआ, ठीक है, ये, ये वाला, ठीक है, कर लेना इसको, सारे यूजेस हैं, इनके यूज अच्छे से याद करना है आपको, कर लूँ। पॉलिएस्टर देख लो, तीनों फॉर्म समझा रखी है, द्विकार्बोक्सिलिक अम्ल डाइऑल, डाइएस्टर डाइऑल, हाइड्रोक्सिलिक अम्ल। तो ये मैं यहाँ पे बिल्कुल फास्ट करूँगा इसको थोड़ा सा, पहला देखो कर रखा है। तुम इस चैप्टर को एक बार उतारोगे ना, तुम्हें चैप्टर रट जाएगा, तुम्हारा रग रग में बस जाएगा ये चैप्टर, ध्यान रखना, टेंशन ना लेना। थोड़ा वीडियो क्या है, थोड़ा बड़े क्वेश्चन थे देखो थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाएगा इसके अंदर। ये हाइड्रोक्सी अम्लों का स्वसंघनन पढ़ा रखा है, कर लेना, ठीक है। ये वाला है ना हाइड्रोक्सी अम्लों का स्वसंघनन, कॉपी से देख लेना, ठीक है। हेलमेट, ये पूछा गया सवाल है, हेलमेट सीसा शीतलन वाला, चलो कर लोगे आई थिंक अब आप, ठीक है। नाइलॉन सिक्स तो कितनी बार आ गया, पॉलीमाइड, हेक्सामेथिल डाइअमीन और एडिपिक एसिड, ठीक है, कर लेना आराम से इसको भी। थ्योरी नहीं लिखनी है, थ्योरी कोई नहीं लिखेगा यहाँ, थ्योरी कोई नहीं लिखेगा, मैं पहले ही बोल देता हूँ, थ्योरी मत लिखना, केवल केवल वो डायग्राम बना देना, कौन सा याद है ना वो अमाइड वाला नाइलॉन सिक्स का रिएक्शन लिख लेना बस, ये थ्योरी वोरी मत करना, यूजेस तो सबके लिखने ही लिखना है। चलो हो गया।
अच्छा, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए माफ़ करना, यहाँ शायद वो मैं रखना भूल गया हूँ। तो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे सभी ध्यान रखेंगे, जितने भी ऊपर चार्ट दिए गए थे कॉपी में से उनको नोट करके उनकी रिएक्शन लिख लेना। इंग्लिश मीडियम वाले ध्यान रखना, इसकी इंग्लिश नहीं है, गलती से यहाँ पर टाइप नहीं किया गया है। तो आप लोग क्या करेंगे, जो पुराना था ना, याद है चारों के, आप क्या करोगे, स्ट्रक्चर्स लिख लोगे, ठीक है, कर लेना। और ध्यान रखना इसका क्वेश्चन भी, अच्छा इसका क्वेश्चन भी मैं खा गया हूँ, नहीं नहीं आया हुआ है भाई, नीचे आया हुआ है, सॉरी नीचे आया हुआ है, आया हुआ है जी, आया हुआ है। ये अभी हटा देना, ये मत लिखना, ये कोई भी हो, ये इंग्लिश मीडियम वाला मत लिखना, ये, ये गलत आ गया बीच में थोड़ा सा, इसको चेंज कर दे बाद में। ये रहा आपके लिए नीचे आया हुआ, देखो ये रहा नाइन सिक्स सिक्स का, ठीक है, वो गलती से उधर चला गया, उसको मत करना। बेकेलाइट, पीवीसी, नाइलॉन, पॉलिएस्टर और नाइलॉन सिक्स सिक्स आगे आ गया। बेकेलाइट का किया हुआ है, देख लो, आराम से कर लेना, ठीक है। सारे में रिएक्शन लिखनी जरूरी है, कॉपीज देके रिएक्शन लिखना सभी की एक एक। इंग्लिश मीडियम वाले पीवीसी, बेकेलाइट, नायलॉन सिक्स सिक्स, पॉलिएस्टर सबका रिएक्शन लिखेंगे, ठीक है, समझ गए। चलो चलो, थैंक यू सो मच। आज का टॉपिक यहाँ फिनिश हो गया है, फिनिश। आप सभी को मैं एक बात बताना चाहता हूँ, है ना, मैंने अपना एक नया ब्लॉगर बनाया है, है ना, अपना एक नया ब्लॉगर बनाया है, ठीक है। इस ये ब्लॉगर मैंने क्यों बनाया है, क्यों देखो कभी-कभी होता है कि जब मैं कोई पीडीएफ शेयर करता हूँ ग्रुप में, तो ऐसा होता है कि भाई कोई नया बच्चा आ गया, जैसे आप ही अगर उसको एक दिन बाद देखते हो तो वो खो जाती है। तो मैंने अपना एक ब्लॉगर बनाया है, तो उसका मैं लिंक आपको एक बार शेयर कर दूंगा आपके ग्रुप में, है ना। तो जैसे आप ब्लॉगर पे क्लिक करोगे ना, तो वहाँ पे आपके सारे पीडीएफ मिलेंगे आपको इस ब्लॉगर पे। तो अब ऐसा होगा क्या भाई, आप आराम से आप इस ब्लॉगर पे जाओगे, कोई दिक्कत होगा नहीं, आराम से आप क्या करोगे, आराम वहाँ पहुँचोगे और कर लोगे। इस ब्लॉगर तक पहुँचना कैसे है, मैं आपको इसका एक डेमो देता हूँ। मैं आपको एक ग्रुप में मैंने ऐड कर रखा है सभी को, है ना, तो आराम से आप यहाँ तक पहुँच सकते हो। और अगर वीडियो के बीच में आवाज़ नहीं आई तो कोई बात नहीं, आप इसको नॉर्मल तरीके से उतार लेना। तो देखो ब्लॉगर तक कैसे पहुंचना है उसका मैं आपको एक डेमो दे देता हूँ, है ना। अभी ब्लॉगर क्यों बनाया गया, तो आप लोगों के लिए बनाया गया। आपको रोज़ यहाँ विजिट करना है, आपको देखना है कि आज कौन सी पीडीएफ डाली गई है, कौन सी पीडीएफ नहीं डाली गई है। तो इस ब्लॉगर को आप इंस्ट बुक मार्क कर लेना, ये गूगल क्रोम में खुलेगा। ये मेरे नाम का ब्लॉगर बना हुआ है, समझ में आ गई बात, क्योंकि गूगल ने मेरे को गूगल सर्च में डाल दिया है, तो अब मैं ब्लॉगर्स में इंक्लूड हो गया हूँ, तो आराम से मैं ब्लॉगर बना सकता हूँ। वहाँ पे हर एक चैप्टर का पीडीएफ मिल जाएगा आसानी से आपको, ठीक है। उस ब्लॉगर तक कैसे पहुँचना है मैं आपको डेमो देता हूँ, देख लो।